संजना नाम सुनते ही शायद हमारे जहन में किसी फिल्मी कलकार का नाम आ जाता होगा मगर ऐसा नहीं है बलकि संजना साथ रोड वो शक्स और उरजावान नई सोच की एक ऐसी महिला है जो लंदन से कुइन्स मेरी यूरिवोसिटी से ललम की डिगरी लेकर सीधे बरवाला की धर्टी पर एक तरह से ववस्था के खिलाफ जंग में उतर गई है वो कहती है कि हमारा पैदा होना ही जमेदारी सिखाने का प्रकृर्टे का अनमोल तहफा है संजना के वेक्तितव और कारिशेली ने आजकल बरवाला की लोगों के साथ मिलकर उनको जरूरी मुद्दो के साथ लड़ना सिखा दिया है वो बताती है कि सिर्फ ईविम का बटन दबाना ही काफी नहीं बलकि उस उम्मिदवार के तस्वीर को मशीन में दिखाई भी दे साथी बूत पर उस उम्मिदवार का चिट्था भी सारवजनी किया जाना चाहिए और ये अधिकार उन्होंने सुप्रेम कोट से लिया जब उन्होंने उसके लिए याचिका दाखल की तो कोट को संजना की याचिका पर आधा दरजन ऐसे निरने लिये गए हैं जो लोगों की जीवन शैली पर ही प्रभाव नहीं डालेंगे बलकि सामाजिक और आर्थिक ववस्था को सरकार बेहतर बनाने के लिए मजबूर होगी मगर उनके असनी ताकत तब और होगी जब वो विधानसभा में बैठ कर नीतियों के नर्मान में अपनी भागिदारी करेंगी और इसके लिए वो आज कल बरवाला विधानसभा श्वेतर की गली गली और घर घर तक पहुँच गई है और वो क्या करने वाली है और क्या कहती है ये सब सत्य खबर की मंच पर उन्होंने सारिका के साथ कुछ अपने मंच की बात को साजा किया है नमस्कार सत्य खबर पर आपका स्वागत है वैसे तो इन दिनों हम चुनावी जो माहोल है उसको लेकर ही चर्चा कर रहे हैं लेकिन आज उस चर्चा में एक ऐसे अलग सब्जेक्ट और एक ऐसे अलग सक्स महिला से मिलवाऊंगी मैं अपने दर्सकों को जिसको सुनकर और देखकर शायद मेरे दर्सक बहुत हैरान होंगे और मैं चाहूंगी कि उनकी जो कारिये सैली है उनका जो लाइफ स्टाइल है और उनके जो राजनिती करने का एक तोर तरीका इस वीडियो को आप आखरी टाइम तक देखें हिसार जिले की बर्वाला विधान सभा शीट को मोडल सीट बनाने के लिए मोडल विधान सभाक्षेतर बनाने के लिए संजना साथ रोड का इंट्रोडक्शन मैं उन्ही से लूँगी क्योंकि इतना लंबा चोड़ा इंट्रोडक्शन है उनका शायद मुझे भी कोश्चन करते हुए पसीना आ जाएगा एसी चल रहे हैं और बहुत अच्छा सुहाना मोसम है मेरी इनकी दो दिन पहले बात होई और मैं स्पेशल आज इन से मिलने आए कि वो राजनीती में कैसे आए कहां लंदन से LLM की कहां दिली यॉनिस्ट्री से बीये LLB की एक सोसल वर्कर जिनोंने जन हित में सुप्रिम कोट में याचिका डाली और इनकी याचिका पर सुप्रिम कोट को फैसले देने पड़े यह सोसल वर्कर ही नही एक जमीदार की बेटी और जमीदार के परिवार में ब्याई है और उसके बावजूद भी अगर इनके काम को देखेंगे तो मेरे ख्याल में सारी पार्टियों को इन से प्रेरना लेनी चाहिए खेर मैं ज़्यादा नहीं बात करूँगी हम इनी से जानना चाहते हैं संजना मैं सबसे पहले तो सत्यकवर पर आपका स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद मैं मैंने आपके बारे में कई बार सुना एक बार मुझे थोड़ा सा ना ब्रीफ करें आपका इंट्रोड़क्शन आप कहां से हैं बिसिकली और हिसार में आके आपने जो राजनीती का जो एक धारना बदल दी है कि भई महिलाएं केवल घर का कामकाज ने इतने पढ़े लेखे महिला भी राजनीती में किस तरह से आप मैनेज करते हैं कहां से हैं आपकी पढ़ाई शुरुआत नमस्कार जी आपको और आपके सभी दर्षकों को जैसा कि जब शुरुआत करते हैं तो फिर मेरे इंटर्ड़क्शन में मैं बताना चाहती हूँ मेरा नाम संजना सात रोड है और मैं दिल्ली की बेटी हूँ और यहां इसार में मेरी शाधी हुई है सात रोड हमारा करम शेतर है जहां से हम सारे समाजिक काम करते है मेरा ओफिस, कार, एजन्सी, फैक्टरी सब कुछ यहीं पे है और जैसा कि आपने कहा कि महिलाएं सिरफ चुला चोखा समालने के लिए घर समालने के लिए अब नहीं है और सशक्त हो चुकी है तो मैं आपको बताती हूँ जो भी महिला होती है उसके अंदर एक इनर्ट स्किल होती है मतलब वो पैदा होती है इस कौशलता के साथ कि वो अपना घर समाल सके है और जिसके पास समालने के लिए इसके ला जाती है तो वो बेशक घर हो वो कोई गाँ हो कोई शेत्र हो या पुरा देश हो या विश्व हो वो महिला बखू भी उसको समाल सकती है मैं कभी नहीं मानती कि महिलाएं किसी से कम है और इसी के साथ ऐसी है मेरी परवरिश रही है जो अपने बज़र्गों भी की पढ़ाई करी है वो मैंने आई-पी उनिवर्सटी दिली से करी है मेरिट में नंबर थे तो फिर उसको हमने कंसीडर किया वैसे मेरे 12 में भी काफी अच्छे मांक्स थे पहले डियू हिंदू कॉलेज में मैंने अड्मिशन लिया था पर फिर मेरे अंदर एक आवाज है कि मुझे वो करना है जो हमारे रिफॉर्मर्स ने किया था जो हमारे रिफॉर्मर्स रहे हैं वो ज़्यादा तरह अगर आपने देखें तो स्वतंत्रता के टाइम पे जितने भी हमारे चॉंस्टिटूशनल निर्माता रहे हैं या हमारे देश को अकार देने वाले रिफॉर्मर्स रहे हैं वो सब वकील थे यह बहुत बड़ी बात है लंदन जाने का मन बन गया फिर मतलब वहीं की भी वो भी लंदन से डिग्री लेके आ रहे थे पेरिश्पर बोगते थे शायब जी जी तो उन्हीं के पच्चेनों पे चलके मैंने लंडन जाने का फैसला किया था मुझसे काफी बार पूछा जाते है लंडन जाके वापस आना क्यों है मैंने का जाना ही इसले था क्योंकि वापस वो करांती करने आना था तो एक तरह से राजनीती में जो आपका आना आपकी सोच आपकी आइडियोलोजी एक पूरी तरह से करांती कारी महिला के तोर पर देखते हैं लोग मुझे जितना सुना मैं तो खर फस्ट टाइम मिल रही हूँ तो जो बरवाला में आपने जो शुरू किया कि भी चुनाओ लड़ना है लेकिन आपका चुनाओ लड़ने के जो तोर तरीके वो सब एक्तम सबसे अलग है जी क्योंकि जो राजनीती होती आ रही है जो राजनीतिक दाव पेज गंदगी एक दूसरे को नीचे खीचना विरोध करना ये सारे काम ना मुझे आते ना मैं सीखूंगी अगर मेरे अंदर कौशलता है अगर मेरे अंदर स्किल्ज हैं और अगर मैंने कुछ काम करें तो लोग मुझे उसी पर रखके वोट दे मैं यही चाहती हूँ मैं अपना विजन शेयर करना चाहती हूँ पहले जो मैंने अपने काम करें वो बताना चाहती हूँ तो मेरे पास ना तो टाइम है किसी का विरोध करने का टांग खीचने का और ना मेरे अंदर वो संसकार है कि मैं वो करूँ मैंने एक मुही मोर देखी थी आपने कुछे जन हीत में सुप्रीम कोर्ट में याचिकान लगाए मुझे पता चला मैं कफी सारी चीज़ें आपके बारे में सुनके आई हूँ तो कौन सी याचिका थी और वो जो पब्लिक इंट्रेस्ट में थी उसको थोड़ा प्रीफ करें म तो जब मैं कॉलेज टाइम से ही मुझे हमारे पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन के बारे में क्योंकि वकालत पड़ी है तो पता चला था कि एक आम आदमी के हाथ में एक ऐसा शस्त्र है जो जो लॉज गलत हैं जो हमारे समिधानिक हकों को मौलिक अधिकारों को हनन पह सोच के आपने राजनिती ही करने है मुझे और आपने बता कि मेरा मॉडल भी तूसरा है क्या सोच के आपके मन में आई क्योंकि शादी के बाद है अक्सर लड़किया 5-4 साल तो भई परिवार के साथ घोमना फिरना लेकिन मैं देखती हूं कि तीन साल के बाद ही आप इस फ इसके लिए रोका नहीं बलकि प्रचाहन और दी आगे बढ़ने के रस्ते और दिखाए तो जैसे ही जब शादी हुई तो यहां पे मुझे दिख रहा था कि बहुत से धरने लग रहे थे अपना जब मेरी शादी हुई थी मैं लंडन से वापस ही आई थी सब सबसे बड़ा जो धरना चल रहा था वो था किसान अंदोलन का तो हजार बीस की बात है तो लंडन से सीधा धरना ही देख्या आपने तो आई तो जो सोच थी करांती करने की उसका सही मंच मुझे मिला गए आप वहां धरने में गए आप उस टाइम पे जब मार्च में मैं वापस आई थी दिल्ली में लॉकडाउन था हम घर से बाहर नहीं निकल सकते थे और उसके बाद मेरी नवेंबर में शादी हुई तो शादी के एकदम बाद से मैंने धरनों पे जाना शुरू किया किसान अंदोलन में भी मैंने आचिका लगाई थी लेकिन वो थी पराली जलाने पर कि परा लास्टेर ही इसको कंफर्म किया था कि यह जो याचिका थी यह साइंटिफिक माध्यम से बनाई गए थी लॉजिकल थी और यह बिल्कुल इलॉजिकल वादे उन्होंने स्विकार किया कि इसमें हमारे किसान भायों की कोई गलती नहीं है कि दिल्ली में पॉल्यूशन इनकी पराली जलाने से हो रहा है तो अब भी जैसे बरवाला में 37 के करीब गाउं हैं आपकी बस भी चल रही है तो क्या बरवाला को क्या सोचते क्योंकि आपके पास कोई बड़ा राजनेतिक दल नहीं है फिलाल है आप निर्दलिये और आज के टाइम में राजनेतिक दल का मंच मिले बगेर कैसा लगता है कि कहां राजनेतिक दल की स्टेच हो कहां मैं अकेली नड़ दरी है दरजनों गाउं से लोग आ रहे हैं और उनकी समस्याएं क्या हैं समस्याएं सिरफ मूल भूद जरूरतों की थी हाँ पहली समस्या तो वो रोड की जो उनकी जीवनी थी जो ने शहर से जोड रही थी फिर पानी सड़क सफाई होस्पिटल स्कूल इस तरीके की अगर मैं कुछ भी कर लूँ यह जो सरकारी महक में इसमें अगर मुझे काम करना है तो पत की जरूरत है तो इसी लिए राजनिती में आने का फैसल किया और क्योंकि वकालत कर रखी है यह बात भली भाती जानती हूं कि हमारा लोग तंत्र है यहां पर जनता का शासन होता है जनता से होता और जनता के लिए होता है इसी लिए मुझे पता था अगर लोग मेरा काम देखके मेरे को आशरवात देते हैं मेरा साथ देते हैं तो दल हो या ना हो उससे फरक में पड़ता और MLA एक ऐसा पद है जो लोगों की शेतर के लोगों की जिन्दगी पर डारेक्ट असर करता है उसे उमीदें बहुत होती है उमीदें बहुत होती है तो अगर लोग आपके प्यार आपके काम पे महबत करते हैं तो विधान सभा में आप पहुँचेंगे एक विजन लेके चल रहे हैं अगर आपको लगता है कि मुझे तो कुछ खाना पिना नहीं है जो गंदी सी राजनी थी आप देखते हैं तो विजन तो होता ही है हर आदमी का मुझे चंद सब्दों एक विजन बताया चंद सब्दों जो मेरा विजन है बर्वाला को लेकर हो यह है कि मुझे इसे मॉडल विधान सभा शेतर बनाना है मॉडल विधान सभा शेतर का अर्थ है कि जहां पे सभी चीजे तरीके से की जाए कि एक छोटा सा उधारन देती हूं कि अगर हम एक सडक बना रहे है तो पहले सभी विभागों का सर्वे होगा अगर कोई केबल डलनी है कोई पाइपलाइन डलनी है कोई सीवर की पाइप, कोई फ्रेश वाटर की पाइप तो वो पहले डलेंगी उसके बाद वो सडक बनाई जाएगी ताकि एक ही सड़क को चार-पांच बार ना बनाना पड़े यह छोटा सा उधारन है इसी तरीके से हमने बहुत सारे प्लांट्स सोच रखे हैं बर्वाला शेत्र को लेकर तो वो भी अभी बड़े बोल हो जाएंगे क्योंकि जब तक करती नहीं तब तक प्रचार नहीं करूँगे क्योंकि जूटे वादे नहीं करना चाहती विजन जो है जो हमारा बर्वाला शेत्र है वो निचले स्तर पर है ओधर पानी एकटा हो जाता है और लोगा प्लाना फेलती है तो इसलिए हमने एक वेस्ट वाटर मैनेजमेंट प्लान्ट लगाने करना जिसमें सारा जो पानी है वो एक जगा एकत्रित हो और उसी पानी को हम रीसाइकल करके लोगों तक पहुँचा सकें इससे दो काज हो सकते हैं एक फ्रेश वाटर लोगों को मिल सकता जैसे जैसे मतलब एक उद्धोगी करन हो गया हर चीज में और हर MLA की मैं सुनती हूँ कि यहां इंडुस्ट्री आए तो लगता है आपको की भी यहां भी है जरूँ जहां से रोजगार के ज़्यादा उसर बढ़ते हैं मैं आपको बता दूँ अभी फिलहाल जो हमारे करम शेतर है सातरूर उसी में हमने अपनी तरफ से कम से कम दोसों लोगों को इंप्लॉइमेंट दे रखी है जो हम पर्सनल लेवल पे कर सकते हैं वहीं जब हम गाओं की बात करें गाओं उस तरफे भी बहुत इंप्लॉइमेंट ऑपर्चुनिटीज ओपन हो सकती हैं जैसे कि जो स्कूल्स हैं उसमें प्रॉपर विकैंसी हैं जो फुल्फिल नहीं की जाती जैसे जो सफाई के लिए जो लोग निर्धारत हैं वो बड़े गाओं में भी दो हैं छोटे गाओं में भी दो हैं तो इस तरीके की जो चीजें हैं उनको हम फुल्फिल करेंगे जो लोग काबिल हैं जिनको मौके मिलने चाहिए जिनके जो MLA के अंडर जो हक होते अंधिकार होते employment देने के वो सारे फुल्फिल किये जाएंगे बहुत बहुत शुकरिया संजना मैं आपके जो आपने वीजन बता मुझे सांस भी चड़ गे हैं आपकी qualification सुनके और इस लेवल पे जाके गाओं में लोग आना भी नहीं पसंद करते और वहां संजना गली-गली की खाक चानकर इन जो समश्याएं हैं उनको उनका एक मैप ना लिया है कि अगर जनता उनको इस मोका देती है तो मैंने पहली बार एक महिला से इतनी पड़ी लिखी महिला से राजनीती में उनसे सामना किया और जो मोडल विधान सभा की बात की वो भी मैंने पहली बार सुनी बाकी लोग भी इनसे प्रेर ना ले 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 तो बहतर है डेमोक्रेसी है और जो भी परदेश की सरकार होती है उनको बहुत पावर होती है और विकास की लोगों को बड़ी उमीदे होती है लेकिन संपूर्ण विकास नहीं हो पाया और आज लोगों के पास मूल भूत्स विधाओं का भी अभाव है उस अभाव को देखकर राजनीती में आकर मोडल जो विधान सभा की बात की संजना को इसकी बहुत बहुत बदाई और हम आपको क्या कहूं मैं आशिरवाद तो आशिरवाद ही कहूंगी कि लोग आप पे भरोसा करें और चो आपकी सोच और आइडोलोजी है ये सही में लोगों तक जाए और स्थापित हो हम फिर इसे मुलाकात करेंगे देखेंगे कि बरवाला की लोग इनकी जो सोच को उस पे कैसे मोहर लगाते हैं हिसार से सारीका की रिपोर्ट नमस्कार